हेलो फ्रेंड, नमस्कार नमस्कार। मैं दिनेश शर्मा, बाल विकास परियोजना अधिकारी, महिला बाल विकास बालाघाट से। आप लोगों को जो supervisor का एग्ज़ाम हो रहा है उसमें women and child development child law के विषय में बताना चाहता हूँ कि एक इम्पोर्टेंट एक्ट है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005, नियम 2006। मतलब पहले एक्ट बनाया गया 2005, इसके बाद नियम बनाया गया 2006। ठीक है, एक्ट जो 2005 में बना, लागू कब से हुआ? लागू 17 अक्टूबर 2006 से लागू हुआ है। ओके, इस इसमें जो है सजा का जो प्रावधान है, सजा धारा 31 के तहत आदेश को भंग करने वाले को एक वर्ष तक की सजा और जुर्माना बीस हजार रुपये तक का जुर्माना का प्रावधान है। मतलब एक वर्ष तक की सजा मतलब है उसको दो वर्ष की भी, दो माह की भी सजा हो सकती है, तीन माह की भी, चार माह की, पाँच माह की, छह माह, मतलब एक से एक माह से लेके एक वर्ष तक की सजा इसमें हो जाए, हो, सजा का प्रावधान है। कुल इसके अधिनियम के तहत सैंतीस धाराएं हैं। घरेलू हिंसा अधिनियम सत्रह अक्टूबर दो हज़ार छह से, से प्रभावशील है। जम्मू कश्मीर को छोड़ के सभी जगह लागू है। इसमें कुल सैंतीस धाराएं होती है। ठीक है, और जम्मू कश्मीर को छोड़ के सारे भारत में लागू है। कुल सैंतीस धारा है। सजा का प्रावधान बताया मैंने, एक वर्ष तक की सजा, बीस हजार रुपये तक का जुर्माना। ठीक है, इसके और विशेष जो प्रावधान है आगे अपन देखते हैं। इस एक्ट के तहत सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें परामर्शदाता होता है, ठीक है, और संरक्षण अधिकारी होता है। तो सब जो संरक्षण अधिकारी होता है वही घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत मामले को दर्ज करके पीड़ित महिला के खिलाफ जो मामला दर्ज होता है, पीड़ित जो पीड़ित महिला के साथ जो घटना कारित होती है उसका जो डीआईआर फॉर्म होता है, डीआईआर फॉर्म को बोलते हैं घरेलू हिंसा के तहत जो आवेदन बनाया जाता है उसको बोलते हैं डीआईआर। डीआईआर का मतलब होता है डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट। वो डीआईआर फॉर्म कौन भरता है? या तो परामर्शदाता भरेगा या तो संरक्षण अधिकारी भरेगा, सरकार जिसे घोषित करे। तो मध्य प्रदेश में सरकार ने महिला बाल विकास की परियोजना अधिकारियों को संरक्षण अधिकारी घोषित किया है। तो संरक्षण अधिकारी जो है उसके पास यदि कोई महिला आती है तो उसको वो बताती है कि मेरे पति ने, मेरे देवर ने, मेरी सास ने या ननंद ने या जेठ ने, ससुर ने, जो जिसने भी उसके साथ हिंसा कारित करी है, हिंसा कैसे कारित हुई है, घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत क्या परिभाषा है, किस बात को घरे, घरेलू हिंसा माना जाएंगे, उसकी परिभाषा भी अपन आगे देखेंगे। व्यथित महिला जो है, पीड़िता को बोलते हैं व्यथित महिला। ठीक है, यदि वो पीड़िता जो है व्यथित महिला संरक्षण अधिकारी के पास आती है तो संरक्षण अधिकारी घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के तहत मामला दर्ज करता है और दर्ज करके सीधे मजिस्ट्रेट के पास लेके जाता है। वो क्या कि ये लिखा है धारा 12 में, धारा 12 में अधिकार है कि संरक्षण अधिकारी व्यथित महिला से संज्ञान के आवेदन पर संज्ञान ले और मामले को दर्ज करे, मामले को लिखा पढ़ी करे, लिखा पढ़ी करके सीधे मजिस्ट्रेट के पास ले जाए। इसमें वकील की कोई जरूरत नहीं होती। हाँ, पीड़िता जो या महिला, पीड़ित महिला जो है यदि वह सक्षम है वकील कर सकती है तो करे, अदरवाइज उसको जो है निःशुल्क विधिक सहायता तो उपलब्ध होती है न्यायालय से। ठीक है, तो इसमें जो मुख्य जो धाराएँ हैं सैंतीस है, और सैंतीस में भी सबसे जो काम की धारा है, धारा तीन में घरेलू हिंसा के अधिनियम की परिभाषा, तो आपको याद रखना होगा, धारा तीन में घरेलू हिंसा की अधिनियम की परिभाषा दी हुई है। इसके बाद धारा बारह में जो है संरक्षण अधिकारी का दायित्व होगा कि वो आवेदन भर के मजिस्ट्रेट के सामने पुटअप करे। इसके बाद धारा 18, 19, 20, 21, 22 आपको याद रखना होगा, ये धारा धारा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी धारा से प्रश्न आपको बनते हैं। तो यदि कोई महिला, पीड़ित महिला जब घरेलू हिंसा के तहत पीड़ित है, वो संरक्षण अधिकारी के पास आती है, तो संरक्षण अधिकारी क्या करता है, ये देखिए नियम पांच एक और दो के तहत और नियम सत्रह तीन के तहत आवेदन फॉर्म जो भरा प्रारूप एक होता है उसको भरता है और मजिस्ट्रेट के सामने पुटअप करता है। ये फॉर्म जो होता है बहुत डिटेल होता है, उसमें पूरी डिटेल भरनी पड़ती है। इसी में दी हुई घरेलू हिंसा की घटनाएं, तो उसमें सबसे पहले है कि लैंगिक हिंसा, कि तो लैंगिक हिंसा क्या होती है, आपको पिछले एग्जाम में पूछा है लैंगिक हिंसा क्या होती है, भावनात्मक हिंसा क्या होती है, आर्थिक हिंसा क्या होती है, जैसे बलपूर्वक मैथुन, अश्लील साहित्य दिखाना, आपका अन्य व्यक्तियों के मनोरंजन के लिए उपयोग करना, लैंगिक प्रकृति का दुर्व्यवहार, अपमानजनक, तिरस्कारपूर्ण व्यवहार आदि आदि, है ना। ये आपको अपनी किताब में से देख के पढ़ना होगा। यदि आपके पास एक्ट नहीं है तो मैं आपको बता दूंगा ये कहां से फ्री में डाउनलोड करें, आप निःशुल्क उसको डाउनलोड कर सकते हैं। मौखिक और भावनात्मक व्यवहार क्या होता है, चरित्र या आचरण आदि पर अभियोग, कलंक लगाना, दहेज आदि की मा, मा, दहेज आदि ना लाने हेतु अपमान करना, ये सब जो है मौखिक दुर्भावना व्यवहार व्यवहार में आता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है पुरुष संतान ना होने के लिए अपमान करना, कोई संतान ना होने के लिए अपमान करना, अप्रतिष्ठित अपमानजनक या क्षतिकारक टिप्पणियां, उपहास करना, निंदा करना, आपको विद्यालय हेतु महाविद्यालय जाने से रोकना, आपको नौकरी करने से रोकना, घर से घर के बाहर जाने से रोकना, किसी विशिष्ट व्यक्ति को मिलने से निवारित करना, अपनी इच्छा के विरुद्ध विवाह करने पर बल देना, अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने से निवारित करना, इस प्रकार की जो घटना होती है मौखिक या भावनात्मक दुर्व्यवहार कहलाता है, ठीक है। इसके बाद आर्थिक बल प्रयोग क्या होता है, आपको आपकी संतानों में भरण पोषण के धन न देना, आपकी या आपकी संतानों को खाना या कपड़े दवाई उपलब्ध उपलब्ध न कराना, घर के बाहर रहने के लिए मजबूर करना, आपको घर के किसी भाग में घुसने या उसका उपयोग करने से रोकना, आपको आपकी नौकरी करने से निवारित करना या जा रहा है या उसकी बाधा डालना, नौकरी करने के अनुज्ञा न देना, भाड़े पर ली गई वास सुविधाओं के लिए दशा में भाड़ा न देना, कपड़े या साधारण गृहस्थी के उपयोग की वस्तुओं के उपयोग की अनुज्ञा न देना, ठीक है। आपका वेतन, आय या मजदूरी आदि बलपूर्वक ले लेना, स्त्री धन का व्यय व्यय व्ययन करना, बिजली आदि पैसे अन्य बिजली का भुगतान न करना आदि, ये सब आर्थिक में आता है। और भी कोई अन्य आर्थिक प्रयोग, दहेज संबंधी उत्पीड़न, दहेज के लिए कोई मांग करना इत्यादि, इस प्रकार की जो परिभाषाएं हैं घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत आती जो धारा तीन में दी हुई है। अब यदि कोई व्यक्ति ऐसा हमारे पास आता है, संरक्षण अधिकारी के पास आता तो हम क्या करेंगे? हम उसका पूरा फॉर्म भरते हैं, फॉर्म भरने के बाद हम मजिस्ट्रेट को देते हैं। तो इस अधिनियम की और कौन कौन सी धारा इंपॉर्टेंट है? अभी तक तो मैंने बताया धारा तीन, धारा बारह, इसके बाद अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ठीक है। इसके बाद धारा इकतीस में सजा का प्रावधान है कि सजा कितनी उसको होती है कोई व्यक्ति मजिस्ट्रेट के आदेशों को भंग करता है तो। धारा अधीन के तहत जो है, धारा 18 के तहत अधीन संरक्षण आदेश देता है कि वो महिला कहे कि मेरे को तो खतरा है तो उसको कोई संरक्षित स्थान पे भेजते हैं। धारा 19 के अधीन अधीन निवास आदेश है, मतलब मजिस्ट्रेट साहब को लगे कि इसको तो रहने को देता नहीं तो उसी घर में किसी दूसरे रूम में अलग से रहने की, की व्यवस्था कर सकते हैं मजिस्ट्रेट साहब। धारा 20 के अधीन भरण पोषण का आदेश दे सकते, कह सकते हैं कि भाई आपकी आधी सैलरी इस महिला को दो आप। धारा 21 के अधीन अभिरक्षा दे सकते हैं, कोई सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं, पुलिस की सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं। धारा 22 के अधीन प्रतिकर आदेश दे सकते हैं या कोई स्पेशल टाइप का ऑर्डर मजिस्ट्रेट साहब जारी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस अधिनियम के तहत के तहत ये सब धाराएँ जो है आपको थोड़ी सी रटनी पड़ी, खासकर घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के तहत बहुत इंपॉर्टेंट अधिनियम है। धारा 18, धारा 19, 20, 21, 22, ठीक है। इसके बाद परामर्श जो दाता होता है, सरकार आ, सरकार निर्धारित करती है कि कौन परामर्शदाता होगा, तो सर, निर्धारित व्यक्ति ही परामर्शदाता बन सकता है। पुलिस सहायता, दांडिक कार्रवाई, आश्रय गृह, चिकित्सा सुविधा, विधिक सहायता, और इस अधिनियम के तहत ही एक उषा किरण योजना मध्य प्रदेश में चल रही है, ठीक है। अब दूसरे प्रदेशों में दूसरी योजना चलती होगी। अब जैसे यहाँ पे महिला बाल विकास मध्य प्रदेश में घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत पीड़ित महिला जो है जिस अधिकारी के पास जाती है उसको बोलते हैं संरक्षण अधिकारी। हो सकता है लुधियाना में या हरियाणा में या चेन्नई में या बेंगलोर कर्नाटक में कोई दूसरे, दूसरे व्यक्ति को संरक्षण अधिकारी सरकार ने बनाई हो। हो सकता है वो कोई तहसीलदार हो, नायब तहसीलदार हो या पटवारी हो या कोई जनपद का सीईओ हो, कुछ भी हो सकता है। तो मध्य प्रदेश की व्यवस्था है कि मध्य प्रदेश में संरक्षण अधिकारी बाल विकास परियोजना अधिकारी कहलाता है, ठीक है। तो ये एक्ट के खास खास प्रावधान थे। अब मैं इस एक्ट में आपको जो है धारा 31 में सजा का प्रावधान किया हुआ है वो थोड़ा सा मैं बता देता हूं कि धारा 31 में बताया है यदि कोई मजिस्ट्रेट के आदेश को भंग करता है या मजिस्ट्रेट ने ऐसा कोई आदेश दिया उस महिला के हित में, यदि वो उसको नहीं मानता तो क्या होगा। प्रत्यर्थी द्वारा संरक्षण आदेश या किसी अंतरिम संरक्षण आदेश का भंग भंग इस अधिनियम के अधीन एक अपराध होगा। वह दोनों में से किसी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक, ठीक है, की हो सकेगी। तक मतलब एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, बीच में से कोई भी सजा दे सकता हो। सकता है किसी को दो महीने की दे, किसी को तीन महीने की दे, ठीक है, या बीस हजार रुपये तक जुर्माना। ये हो सकता है कि पांच हजार का जुर्माना करे मजिस्ट्रेट, हो सकता है दस हजार का करे, हो सकता है पंद्रह हजार का, हो सकता है बीस हजार, लेकिन बीस हजार एक रुपए का नहीं कर सकता। वैसे ही सजा एक वर्ष से अधिक की नहीं हो सकती, एक वर्ष के अंदर की ही सजा का प्रावधान होगा। इस तरीके से ये घरेलू हिंसा अधिनियम जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको लगता है कि घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत आपको एक्ट ओरिजिनल नहीं मिल रहा है तो इसका मैं आपको बता देता हूं। ये जो एक्ट है भारत सरकार की वेबसाइट में, ये, ये भारत सरकार की वेबसाइट जब खोलोगे W W W W C D dot N I C dot in, तो यहाँ पे लेजिस्लेटिव पार्ट में जो है चाइल्ड रिलेटेड लेजिस्लेशन और वुमेन रिलेटेड लेजिस्लेशन, ठीक है, तो ये मेरा खुला हुआ है। और ये नीचे यहाँ पे दिया है protection of women from domestic violence act 2005, इसका आप ओरिजिनल 1.8 एमबी का पूरा ओरिजिनल डाउनलोड कर सकते हैं और चीज़ों को आप बारीक से पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मेरे को आपको, आपको कैसा लगा, यदि अच्छा लगा होगा तो मेरे जब चैनल को लाइक करें। Thank you.